हेलो एवरीवन, और ये है अपनी clinical anatomy सीरीज और आज अपन देखने वाले हैं अपने inguinal canal का बहुत इंपॉर्टेंट क्लिनिकल पॉइंट, वो अपना होता है हर्निया। और देखो हर्निया के ऊपर जो है यूनिवर्सिटी में डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन भी आ सकता है ऐसे शॉर्ट नोट में कि आप हर्निया के बारे में लिखूं, या फिर मेनली मैं आपको बताऊं एक्चुअली में होता क्या है, पूरा एक लॉन्ग लिखने के लिए आता है आपको inguinal canal के ऊपर। फिर उसमें सब हेडिंग होती है, जस्ट लाइक आप जो है ना inguinal canal की बाउंड्री लिखें, कंटेन लिखें, then फिर उसकी सब हेडिंग में अब होता है कि आप inguinal canal के हर्निया के बारे में लिखो। फिर उस हर्निया में स्पेसिफिक क्वेश्चन ये होता है कि पहले आप हर्निया की डेफिनेशन लिखो, फिर डायरेक्ट और indirect inguinal hernia आप लिखें, फिर आप टाइप ऑफ हर्निया लिखें। उसके बाद जो कवरिंग जो होती है हर्निया की वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, डायरेक्ट वो आपसे कवरिंग और अपने हर्निया के कंटेन वो आपसे पूछ लेते हैं। तो कुछ कुल मिला के इस तरीके से जो है आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं अपने हर्निया के ऊपर, और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हर्निया क्या होता है। तो यहाँ पे जो एब्डोमिनल कैविटी जो है उसके अंदर अपने जो है ना स्मॉल इंटेस्टाइन के लूप प्रेजेंट होते हैं। तो कभी भी जब अपने स्मॉल इंटेस्टाइन के जो लूप होते हैं जब वो अपने एब्डोमिनल कैविटी से बाहर निकल जाते हैं तब इसको अपन कहते हैं हर्निया। तो हर्निया क्या होता है, तो जब भी अपने एब्डोमिनल कैविटी का कंटेंट जब भी एब्डोमिनल कैविटी से बाहर की तरफ निकल जाता है, इस कंडीशन को अपन बोलते हैं हर्निया। तो यहाँ पे आप क्लियरली आपको समझ में आ गया हर्निया के बारे में। Then फिर बात होती है सर हर्निया से कॉम्प्लिकेशन क्या होते हैं। तो सबसे बड़ा कॉम्प्लिकेशन और इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन जो है हर्निया का उसे हम बोलते हैं स्ट्रेंगुलाइजेशन। तो जाहिर सी बात है जब भी अपना स्मॉल इंटेस्टाइन का लूप जो है अपने बॉडी के बाहर निकल जाएगा तो एक्चुअली में क्या होता है जो आसपास वाली मसल जो रहती हैं फिर वो इस स्मॉल इंटेस्टाइन के लूप पे प्रेशर डालती हैं, जिसके कारण इसके अंदर जो है ना ब्लड सप्लाई अपना रुक जाता है। और अगर अपने स्मॉल इंटेस्टाइन के लूप के अंदर ब्लड सप्लाई रुक जाएगा तो फिर यहाँ पर टिश्यू के अंदर नेक्रोसिस होने लगता है और ये इमरजेंसी कंडीशन है, इसको अपन बोलते हैं स्ट्रेंगुलाइजेशन। उसके अलावा यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन भी हो जाता है। जाहिर सी बात है स्मॉल इंटेस्टाइन अगर तुम्हारा बाहर निकल जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन का लूप, तो इसके अंदर जो कंटेन जो है वो जाहिर सी बात है उसके अंदर ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगा, वो भी फिर आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो यहाँ पे अपने दो बहुत इंपॉर्टेंट अपने कॉम्प्लिकेशन होते हैं, एक होता है स्ट्रेंगुलाइजेशन, दूसरा होता है ऑब्स्ट्रक्शन। फिर अपन बात करते हैं टाइप ऑफ हर्निया के बारे में कि कितने प्रकार के अपने हर्निया होते हैं। तो देखो बेसिकली जो टाइप ऑफ हर्निया है ना वो उसका प्योर लोकेशन पे डिपेंड करते हैं। सबसे पहले दो तरीके के हर्निया हो सकते हैं, एक होता है एक्सटर्नल हर्निया, एक होता है इंटरनल हर्निया। अब एक्सटर्नल हर्निया का मतलब क्या होता है, तो जब भी अपने एब्डोमिनल कंटेंट जो है, जो अपने स्मॉल इंटेस्टाइन जो है वो जब जब अपने बॉडी के आउटसाइड निकल जाए, मतलब बॉडी के बाहर की तरफ सारा कंटेंट निकल जाए, इस कंडीशन को अपन बोलते हैं एक्सटर्नल हर्निया। तो मेनली हर्निया जो है वो अपना inguinal canal पे हो सकता है, मतलब कि जो inguinal canal जो है वहां से अपने एब्डोमिनल कंटेंट जो है वो बाहर निकल सकता है, बॉडी के आउटसाइड निकल सकता है, तो इसको अपन बोलते हैं inguinal hernia. फिर वो अपने फीमोरल कैनाल में भी निकल सकता है, इसको हम बोलते हैं फीमोरल हर्निया। फिर वो अपने अम्बिलिकल रीजन में भी निकल सकता है, इसको हम बोलते हैं अम्बिलिकल हर्निया। फिर वो अपने गैस्ट्रिक के ऊपर भी निकल सकता है, इसे हम बोलते हैं एपिगैस्ट्रिक हर्निया। तो ये सारे इतने भी हर्निया है ये अपने एक्सटर्नल हर्निया है जिसके अंदर अपने इंटेस्टाइन के लूप जो है बॉडी के आउटसाइड निकल रहे हैं। फिर अपना एक होता है इंटरनल हर्निया। देखो इंटरनल हर्निया में क्या होता है आपको नाम से समझ में आ गया होगा। इसके अंदर क्या हो रहा है, जो अपने इंटेस्टाइन के लूप जो है वो बॉडी के अंदर की कैविटी के अंदर ही निकल रहा है, मतलब कि वो बॉडी के अंदर ही निकल रहे हैं। मेनली मैं आपको बताऊं इंटरनल हर्निया जो है मोस्टली अपना एपिप्लोइक फोरामेन के अंदर होता है। मतलब होता है क्या, जो अपनी एपिप्लोइक फोरामेन जो है उसके अंदर अपने इंटेस्टाइन के लूप जो है चले जाते हैं।
तो अब अपन बात करते हैं अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट की, जो कि अपना होता है inguinal hernia. और inguinal hernia को बताने से पहले मैं आपको बताता हूँ हर्निया के कितने पार्ट्स होते हैं, मतलब क्या क्या हर्निया कॉन्स्टिट्यूट करता है। तो मेनली हर्निया में आपको बताऊँ, सबसे पहला अपना प्रेजेंट रहता है कवरिंग। जाहिर सी बात है सबसे पहले इसके अंदर होगी कवरिंग। फिर अपना होता है यहाँ पे सैक, सैक के अंदर अपना प्रेजेंट रहता है कंटेन, जो भी अपना कंटेन होता है अपना स्मॉल इंटेस्टाइन के लूप्स। फिर यहाँ पे प्रेजेंट होता है नेक। तो कुल मिला के मैं आपको बताऊँ हर्निया के कितने पार्ट होते हैं। सबसे पहले इसकी कवरिंग होगी। इसकी कवरिंग किससे बनती है? मेनली इसकी कवरिंग जो है स्किन और अपनी मसल से बनती है, जो कि अपने इंटीरियर एब्डोमिनल वॉल में प्रेजेंट है। फिर इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं इंटेस्टाइन के लूप, फिर होता है नेक। फिर अपन आगे बढ़ते हैं अपने inguinal hernia के बारे में। तो जब जब भी जब अपना एब्डोमिनल का कंटेन inguinal canal से बाहर निकले तो उसे अपन बोलते हैं inguinal hernia. और देखो यहाँ पे inguinal hernia भी फर्दर और दो टाइप का होता है, उसके ऊपर जो है आपकी यूनिवर्सिटी में क्वेश्चन भी आता है कि आप डिफरेंशिएट करें डायरेक्ट और indirect inguinal hernia को। तो देखो आपको पता है अपने inguinal canal में दो रिंग प्रेजेंट होती हैं, एक डीप इंग्वाइनल रिंग और एक सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग। तो यहाँ पे इनडायरेक्ट हर्निया के अंदर क्या होता है, जब अपना इंटेस्टाइन के जितना भी कंटेन है वो अपने डीप इंग्वाइनल रिंग के अंदर चला जाए और उसके होते हुए फिर सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग में जाए और सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग से होते हुए अगर स्पर्मेटिक कॉर्ड में हो जाए, मतलब यहाँ पे क्या हुआ, जो अपने इंटेस्टाइन का कंटेंट जो था वो बॉडी के बाहर आ गया, कैसे, अपने डीप इंग्वाइनल रिंग और सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग के होते हुए, देन इसको अपन बोलते हैं इनडायरेक्ट हर्निया। और डायरेक्ट हर्निया क्या होता है, ये जो पूरा अपना ये जो inguinal canal है उसकी पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल में कहीं से भी अगर डायरेक्टली अपना एब्डोमेन का कंटेंट बॉडी के आउटसाइड बाहर की तरफ निकले तो इसे अपन बोलते हैं डायरेक्ट हर्निया। तो कभी अगर आपसे वाइवा में भी अगर एग्जामिनर पूछ ले तो आप डायरेक्ट यहाँ पे बोल देना कि सर इनडायरेक्ट हर्निया का मतलब ये होता है जब भी अपना एब्डोमेन का कंटेंट जो है अपने डीप इंग्वाइनल रिंग और सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग के अंदर चला जाए तो उसको अपन बोलेंगे इनडायरेक्ट हर्निया। और डायरेक्टली अगर वो इंग्वाइनल रिंग के पोस्टीरियर वॉल से अगर निकले तो उसे अपन बोलेंगे डायरेक्ट हर्निया। तो मैंने आपको इनडायरेक्ट और डायरेक्ट हर्निया के बारे में बता दिया। देन अब मैं आपको एक बार और दिखा देता हूँ ये पूरा डायग्राम जो है अपने इनडायरेक्ट हर्निया क्या है, आप क्लियरली देख पा रहे हो। ये जो अपने स्मॉल इंटेस्टाइन के जो लूप जो है वो अपना क्या कर रहे हैं, डीप इंग्वाइनल रिंग के होते हुए अपना यहाँ पे स्पर्मेटिक कॉर्ड के अंदर आ रहे हैं, तो ये अपना इनडायरेक्ट हर्निया है। फिर अपन बात करते हैं अपने डायरेक्ट हर्निया पे, तो आप इस डायग्राम में क्लियरली देख पा रहे हो यहाँ पे क्या हुआ, अपने inguinal canal के पोस्टीरियर वॉल से, यहाँ पे आप क्लियरली देख पा रहे हो यहाँ से एब्डोमिनल कंटेंट बाहर आने लगा, तो इसे अपन बोलते हैं हमने डायरेक्ट हर्निया। अब देखो ये जो डायरेक्ट हर्निया जो है बीडीसी में इसको और फर्दर एक और चीज़ लिखी है, वो अपना हेजल बेस्ट ट्रायंगल के बारे में है। तो बीडीसी ने ये लिखा है कि जो डायरेक्ट हर्निया जो है वो एक्चुअली अपना हेजल बेस्ट ट्रायंगल से होता है। मैं इसके बारे में अगर आपको समझाऊं तो पूरा आपको ग्रीन से दिखाई दे रहा होगा inguinal canal. तो देखो inguinal canal की पूरी प्रेजेंट है पोस्टीरियर बॉर्डर। अब यहाँ पे डायरेक्ट हर्निया जो है अपना पूरी पोस्टीरियर बॉर्डर से नहीं, नहीं होता, मतलब कि पोस्टीरियर बॉर्डर के किसी भी हिस्से से डायरेक्टली अपने स्मॉल इंटेस्टाइन के लूप बाहर नहीं निकलते, वो सिर्फ अपने हेजल बेस्ट ट्रायंगल वाले एरिया से निकलते हैं।
फिर हेजलबैच ट्रायंगल कहाँ पे बनता है, तो देखो ट्रायंगल है तो जाहिर सी बात है इसके अंदर एक होगा बेस, तो इसका बेस जो है ये अपना पूरा इंग्वाइनल लिगामेंट प्रेजेंट है उसका मीडियल पार्ट बनाता है। देन इसकी लेटरल बॉर्डर जो है अपनी यहाँ पे नीचे की तरफ प्रेजेंट रहती है इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी, तो इसकी लेटरल बॉर्डर अपनी बनाती है इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी, और उसकी मीडियल बॉर्डर अपना बनाता है रेक्टस एब्डोमिनस मसल। तो कुछ इस तरीके से अपने inguinal canal के मीडियल वाले पार्ट में अपना प्रेजेंट होता है हेजलबैच ट्रायंगल, और इस हेजलबैच ट्रायंगल से ही अपने जो है इंटेस्टाइन के लूप बाहर निकलते हैं इसके पोस्टीरियर बॉर्डर से, और इसको अपन बोलते हैं direct inguinal hernia. फिर जो हेजलबैच ट्रायंगल जो है फर्दर इसको और दो पार्ट में डिवाइड करा है, लेटरल पार्ट और उसका मीडियल पार्ट। तो देखो यहाँ पे क्या होता है, एक आर्टरी प्रेजेंट होती है उसको अपन बोलते हैं अम्बिलिकल आर्टरी। तो मान लो ये अम्बिलिकल आर्टरी है, तो अम्बिलिकल आर्टरी कुछ इस तरीके से प्रेजेंट होती है, जिसके कारण ये हेजलबैच ट्रायंगल फर्दर और दो पार्ट में डिवाइड हो गया, एक इसका लेटरल वाला पार्ट और एक इसका एक मीडियल वाला पार्ट। मैंने पूरा मैंने आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट हर्निया के बारे में बता दिया। और देखो मैं जितने भी आपको पॉइंट बताता हूँ ना, मैं सारा आपको बीडीसी से ही बताता हूँ, क्योंकि बीडीसी में देखो अपनी clinical anatomy बेस्ट लिखी हुई है। तो यहाँ पे पूरा ये जो है अपने हर्निया के बारे में डेफिनेशन लिखी है, फिर हर्निया किससे कंस्ट्रक्ट होता है उसके बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है, फिर यहाँ पे टाइप ऑफ हर्निया लिखे हैं, फिर डायरेक्ट आपका मेन पार्ट है inguinal hernia. तो inguinal hernia में भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे क्लियरली आप देख पा रहे हो व्हेन द प्रोट्रूजन ऑकर, मतलब कि इंटेस्टाइनल लूप का बाहर निकलना, occur through the weak posterior wall of inguinal canal और triangle of Hesselbach, the hernia is a direct inguinal hernia। मतलब जब भी अपना स्मॉल इंटेस्टाइन का लूप जो है अपने हेजलबैच या फिर अपने पोस्टीरियर वॉल जो होती है अपने inguinal canal की वहां से हो, तो सब अपन बोलते हैं direct inguinal hernia. अब मैं आपको उसका बताता हूँ कवरिंग, क्योंकि कवरिंग जो है आपसे यूनिवर्सिटी में ऐसे सब हेडिंग में आपसे पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले बात आती है कि सर indirect inguinal hernia जो है उसकी कवरिंग क्या है। तो यहाँ पे क्लियरली बीडीसी में लिखा हुआ है जो indirect inguinal hernia जो होती है कुल मिला के उसकी सबसे पहली कवरिंग जो है वो अपनी होती है स्किन, फिर अपनी external spermatic fascia, cremasteric fascia, internal spermatic fascia और अपना एक्सटर्नल पेरिटोनियल टिश्यू। अब देखो इसको समझने के लिए और याद करने के लिए मैं तुम्हें बड़ा ही ईजिली तरीके से एक ट्रिक बताता हूँ। तो तुम्हें यहाँ पे क्लियरली दिख पा रहा है यहाँ पे अपने इनडायरेक्ट हर्निया में क्या हो रहा है, जितना भी अपने इंटेस्टाइन का लूप जो है वो क्या करता है, अपने डीप इंग्वाइनल रिंग से सुपरफिशियल इंग्वाइनल रिंग से होते हुए अपना जाता है स्क्रोटम में, मतलब अपने स्पर्मेटिक फेशिया में। तो आपको यहाँ पे पता है जो अपने स्पर्मेटिक कॉर्ड जो है उसकी सारी कवरिंग अपन ने अपनी वीडियो, इसके एनाटॉमी के वीडियो में पहले ही देख ली थी। तो आप क्लियरली देख पा रहे हो इसकी कवरिंग में आप देखो सबसे पहले अपना आता है स्किन, ठीक है। स्किन के बाद अपनी जितनी भी स्पर्मेटिक फेशिया की जो कवरिंग होती है, external spermatic fascia, cremasteric fascia और इंटरनल स्पर्मेटिक फेशिया, देन तीनों वो कवरिंग आती है। देन इस कवरिंग के बाद फिर अपना आता है एक्सटर्नल पेरिटोनियल टिश्यू और डायरेक्ट फिर अपना इंटेस्टाइन का लूप आ जाता है। तो बड़े आराम से आपको इसकी सारी कवरिंग अब याद हो गई होंगी। देन ये अपन ने देखा इनडायरेक्ट की कवरिंग, अब अपन देखते हैं डायरेक्ट वाली कवरिंग। तो देखो जो direct inguinal hernia जो है मैंने फर्दर आपको बता दिया था उसके दो पार्ट होते हैं, इसका लेटरल पार्ट और इसका एक मीडियल पार्ट। तो देखो इसके लेटरल पार्ट और मीडियल पार्ट में सिर्फ एक ही डिफरेंस होता है, इसके अंदर प्रेजेंट होती है कंजॉइंट टेंडन और इसके अंदर प्रेजेंट होती है क्रेमेस्ट्रिक फेशिया। तो इसको और समझाने के लिए मैं क्या करता हूँ, तुम्हें एक डायग्राम दिखाता हूँ। तो बीडीसी का ही डायग्राम है। तो अब मैं तुम्हें उसको जूम करूँगा तो तुम्हें अच्छे से दिखाई देगा। तो सबसे पहले आपको पता है जो इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी जो है उस साइड में अपना पूरा प्रेजेंट रहता है हेजल बेस्ट ट्रायंगल। तो यहाँ पे अपना प्रेजेंट होता है हेजल बेस्ट ट्रायंगल। तो इसके पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल से जो है पूरा अपना स्मॉल इंटेस्टाइन में कंटेन बाहर निकलते हैं। फर्दर ये जो यहाँ पे अम्बिलिकल आर्टरी और प्रेजेंट होती है, जिसके कारण ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, इसका एक लेटरल पार्ट और एक मीडियल पार्ट। अब आप खुद ही यहाँ पे बड़े आराम से पता लगा लोगे। मान लो, मान लो स्मॉल इंटेस्टाइन का लूप है, अगर इस तरीके से बाहर निकलेगा तो उसके आप कवरिंग देखो, इसकी कवरिंग कौन बनाएगा। तो सबसे पहली कवरिंग होगी इसकी स्किन, ठीक है। स्किन के बाद सबसे पहली कौन सी लेयर आ रही है यहाँ पे, सबसे पहली अपनी लेयर आ रही है external spermatic fascia. External spermatic fascia के बाद अपना आ रहा है यहाँ पे कंजॉइंट टेंडन, आपको दिखाई पड़ेगा। देन कंजॉइंट टेंडन के बाद अपनी दूसरी जो कवरिंग आ रही है वो अपनी यहाँ पे आएगी फेशिया ट्रांसवर्सालिस। ये इसका हो गया मीडियल साइड की कवरिंग। वहीं लेटरल साइड में अगर आप देखो तो यहाँ पे कंजॉइंट टेंडन प्रेजेंट है, तो इस तरफ अपना पूरा प्रेजेंट होता है इंटरनल ओब्लिक मसल, और यही इंटरनल ओब्लिक मसल आपको पता है आगे जाके अपने बनाती है क्रेमास्टेरिक फेशिया। तो बस यहाँ पे बस यहाँ पे कंजॉइंट टेंडन प्रेजेंट है मीडियल साइड में, तो लेटरल साइड में यहाँ पे अपना प्रेजेंट होता है क्रेमास्टेरिक फेशिया। तो आपको क्लियरली अब यहाँ पे सारे इसकी कवरिंग समझ में आ गए होंगे। तो इसके जो मीडियल पार्ट है मैंने आपको बताया पहले प्रेजेंट होती है skin, then external spermatic fascia, then conjoint tendon, then fascia transversalis और एक्सटर्नल पेरिटोनियल टिश्यू। देन इसके लेटरल पार्ट में अपना प्रेजेंट है स्किन, एक्सटर्नल स्पर्मेटिक फेशिया, यहाँ पे कंजॉइंट की जगह आप कर देना cremasteric fascia, then fascia transversalis और एक्सटर्नल पेरिटोनियल टिश्यू। तो ये पूरा मैंने आपको बता दिया हर्निया के बारे में, और हर्निया बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना क्योंकि हर्निया आपके एब्डोमेन में आता ही है। देन नेक्स्ट जो अपनी clinical anatomy होने वाली है वो अपनी होने वाली टेस्टिस के ऊपर, और उसका आपको ऊपर आई बटन पर लिंक मिल जाएगा।